ऑलराइट फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो तक काफ़ी मस्ती मज़े हुए थे, काफ़ी सारी चीज़ें हमने सीख ली थी। आ, इस वीडियो में मैं आपको थोड़ी सी चीज़ बताऊंगा जो कि इस प्रोजेक्ट की एक छोटी सी कमी है। वो कमी ये है कि मैं इसको इनकॉग्निटो मोड में खोलता हूँ। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जैसे मैंने खोला बिल्कुल ठीक है, बट जैसे मैंने बोला आर्टिकल का मैं अगर क्रिएट पे चलता हूँ तो ये लॉगिन बोलता है, ठीक है। अब लॉगिन के बाद आप इसका यूआरएल थोड़ा सा देख सकते हैं, थोड़ा सा चेंज हो रखा है, ठीक है। वो लॉगिन तो आ रहा है बट उसके आगे देखो नेक्स्ट नाम का एक आर्गूमेंट अपने आप से लग गया, next equal to article slash create. वो कहता है कि लॉगिन करने के बाद हो सकता है कि आपको इसके ऊपर जाना हो, ठीक है। मेरे को जाना तो इसी के ऊपर ही है क्योंकि मेरे को चीज़ों को क्रिएट करना है, ठीक है। और चीज़ों को अगर क्रिएट करना है मेरे को तो मेरा क्रिएट वाला मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। क्रिएट में क्या है, this is a article you can create, ऐसे लिख देता हूँ मैं, हाँ यू कैन क्रिएट हेयर, ठीक है। मतलब बेसिकली मेरे को इस पे जाना है, यू कैन क्रिएट हेयर पे, जो कि वो गेस भी कर रहा है कि आपको हो सकता है कि भाई आपको ना यहाँ जाना होगा, ओके। तो मैं यूज़र नेम डालता हूँ जयंत, पासवर्ड डालता हूँ जयंत, सबमिट करता हूँ। सबमिट करते के साथ साथ आप देख सकते हैं मैं कहाँ पर आ गया, एक अजीब सी जगह पर आ गया मैं, है ना, जो कि यहाँ पे मेरे को जाना ही नहीं था, मेरे को तो जाना था क्रिएट पे। तो ये बेसिकली दिक्कत हो गई है, इसी को हमको ठीक करना है। तो इसको ठीक करने के लिए आपको बहुत कुछ नहीं करना। जहाँ पे आप लॉगिन करते हैं, जब भी, भी आप लॉगिन करते हैं ना, तब आप यहाँ पे आप चेक कर लीजिए कि नेक्स्ट नाम का आर्ग्यूमेंट जो है वो प्रेजेंट है कि नहीं है। अगर प्रेजेंट है नेक्स्ट नाम का आर्ग्यूमेंट, तब आप क्या करना, तब उसकी नेक्स्ट की वैल्यू के हिसाब से आप टारगेट कर लेना, ठीक है। तो मैं फॉर्म के बाद मैं सिंपली एक बात बोलूँगा इसको, मैं इफ़ स्टेटमेंट लगाऊंगा यहाँ पे, ऐसे ऐसे, ये इफ़ होता है जेंगो का। मैं बोलूँगा अगर request request dot get dot next, अगर आपने नेक्स्ट जो आपका है वो प्रेजेंट है, ठीक है, इसके बाद हमको लगाना पड़ता है एंड इफ़, ठीक है। तो अगर मेरा रिक्वेस्ट डॉट गेट किया मैंने और नेक्स्ट किया, ठीक है, नेक्स्ट वाला जो आइटम है वो अगर प्रेजेंट है तो हम एक इनपुट बना देंगे जिसका टाइप हिडन होगा, ठीक है, जिसका नेम होगा ने, नेम होगा नेक्स्ट, नेक्स्ट के हिसाब से मैं टारगेट कर लूँगा, और जो उसकी वैल्यू होगी जो जाएगी वो वैल्यू क्या जाएगी मैं आपको बताता हूँ। उसकी वैल्यू जाएगी request dot get dot next, ठीक है। हमने एक इनपुट बना लिया, और ये इनपुट कब बनेगा, ये इनपुट सिर्फ और सिर्फ तभी बनेगा जब आपका नेक्स्ट प्रेजेंट होगा। If request dot get dot next is present then आपका ये इनपुट बनेगा जो कि हिडन होगा, जो आपको दिखाई भी नहीं देगा। बट जैसे आप फॉर्म को सबमिट करोगे वैसे क्या करेगा, ये वाला डेटा भी चला जाएगा आपके लॉगिन के साथ, ठीक है। तो मैं सीधा सीधा चलता हूँ अपने व्यूज़ इसके अंदर, और जैसे ही मेरा लॉगिन करता हूँ ना चीज़ों को, जैसे मैं चीज़ों को लॉगिन करता हूँ, क्योंकि पोस्ट रिक्वेस्ट से चीज़ें आ रही हैं, तो मैं यूआरएल को भी देख सकता हूँ। मैं बोलूँगा यूआरएल जो है मेरा, आ, हम का, काम करते हैं request dot get dot request dot post dot get, हम बोलेंगे नेक्स्ट जो भी लिखा है ना नेक्स्ट में, उसको लेके एक काम करो आप प्रिंट कर दो पहले तो, ठीक है।
तो ये मैं कर क्या रहा हूँ मैं बताता हूँ कि लॉगिन करने के बाद मेरे को जो यूआरएल में था ना उस चीज़ को भी देखना है, क्योंकि मैं नेम के हिसाब से चीज़ों को टारगेट कर सकता हूँ, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है। चीज़ों को करता हूँ सेव, सेव करते के साथ साथ मैं चलूँगा पीछे, पीछे चलते देखो नेक्स्ट के बाद क्या आ रहा है, आर्टिकल स्लैश क्रिएट ये आ रहा है, तो ये हमको मिलना चाहिए। और मैं पासवर्ड डालूंगा, सबमिट पे क्लिक करूँगा, सबमिट पे क्लिक करते साथ आप लिख सकते हो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ, ठीक है। बट, बट आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा आर्टिकल स्लैश क्रिएट आ चुका है जो कि हमने प्रिंट किया, ठीक है। अब इसी यूआरएल पे मेरे को भेजना है अपने इसको रिडायरेक्ट करवाना है, ठीक है। तो मैं बोलूँगा अगर यूआरएल is not none, ठीक है, अगर यूआरएल is not none, ठीक है, अगर यूआरएल नन नहीं हुआ, इनिशियली मैं इसको नन कर देता हूँ, एक काम करता हूँ, URL is equal to none, ठीक है। मैं बोलता हूँ अगर यूआरएल नन नहीं हुआ तो रिटर्न कर देंगे रीडायरेक्ट, और कहाँ कर देंगे यूआरएल को, ठीक है, जो यूआरएल आ रहा है उस तरफ हम इसको भेज देंगे, ठीक है। तो जैसे ही लॉगिन करते हैं हम कहाँ पे आ जाते हैं, आर्टिकल पेज में आ जाते हैं। अब की बार दिखाता हूँ मैं आपको, चीज़ों को करूँगा सेव, सॉरी सेव नहीं रीलोड, यूज़र नेम डालूंगा, पासवर्ड डालूंगा, सबमिट करूँगा। सबमिट करते के साथ साथ आप देख सकते हो you can create here आ चुका है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं नेक्स्ट, हम कैसे डील करते हैं। और ये जो नेक्स्ट होता है ये आता ही आता है, ठीक है, हमारे इसमें, तो उस हिसाब से हमको चीज़ों को करना होता है। I hope चीज़ें हुई हैं क्लियर। अब मैं एक बार फिर से आपको बताया तो मैंने करा क्या है, मैं गया था अपने लॉगिन में, लॉगिन में जाते के साथ मैंने बोला अगर नेक्स्ट नाम का बंदा है आपके यूआरएल में तो एक इनपुट बना दो और उसकी ये वाली जो वैल्यू है ये वाली वैल्यू आप भेज देना, ठीक है। और नेक्स्ट के पास कौन सी वैल्यू थी, आर्टिकल स्लैश क्रिएट, वो सबमिट बटन दबाते ही हमारा बैकएंड में आ जाएगा और उसी बैकएंड को मैं ले लूँगा अपनी यूआरएल वाले वेरिएबल में। इनिशियल मैं इसको नन कर दूंगा, मैं बोलूँगा U R L is equal to request dot post dot get, आप नेक्स्ट में जो भी है वो ले लीजिए, अगर नेक्स्ट में कुछ है तो जो कुछ है वहीं पे आप भेज दीजिए, ठीक है। तो I hope चीज़ें हुई हैं क्लियर। इस वीडियो में इतना ही, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।